यहाँ मैं आज बताऊंगी मलाई से घी कैसे निकाला जाए। ये हमने मलाई से घी निकाला है। तो आप लोगों को सबसे पहले जो रोज़ हम दूध लेके आते हैं उसको दिन में दो बार गर्म करना है और रात को फ्रिज में रख देना है। सुबह इस तरीके से मलाई निकल जाएगी। दिन में आपको दो बार गर्म करना ही है अच्छे से दूध को, धीमी धीमी आंच में। ये हमने मलाई निकाल कर थोड़ा सा दही डाल दिया। आप दही खट्टा डालना चाहें तो खट्टा डाल सकते हैं, मीठा डालना चाहें तो मीठा डाल सकते हैं। ऐसे ही हमने दूसरे दिन भी किया है, मलाई निकाल के इसमें रख दी। ये हमारा तीसरे दिन भी है। जब तक आपका डिब्बा भर ना जाए जिसमें आप दही मतलब मलाई जमा रहे हैं, तब तक आपको ऐसे ही मलाई निकालते रहना है। ये हमने मलाई निकाल ली है। अब इसको हम घोरेंगे, घोरेंगे मतलब मथेंगे। अब हम इसको इससे मथ लेंगे। इसमें थोड़ा थोड़ा बीच बीच में पानी भी डालना है। पहले शुरू में इसको नॉर्मली ऐसे मथ लेना है। जब ये थोड़ा इस तरीके से गाढ़ा हो जाए तो इसमें हम बीच में अब पानी डाल देंगे। ये देखिए हमने भी पानी डाल दिया। अब ये और मतलब थोड़ा पतला होगा और अब इसका घी आने लगेगा उठकर। ये देखिए थोड़ी देर बाद और मतलब इसको एक लगातार मथना है, बार बार ऐसे रुकना नहीं है। ये आ गया है अब घी। अब इसको हम निकाल लेंगे अच्छी तरीके से। अब ये इसमें से घी निकल चुका है। अब हम इसको अलग कर लेंगे एक बर्तन में जिसमें हमको घी गरम करना है। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से घी निकल गया है। अब इसमें इस तरीके से हमने डालकर साइड साइड्स में जो भी उसमें मतलब ये बचा हुआ था दूध, उसको हम साइड कर देंगे। दूध नहीं, अब ये माठा वैसे कहलाएगा। तो इसको इस तरीके से हम निकाल देंगे क्योंकि गर्म करते टाइम ये आवाज़ करेगा। ये हमने और भी पहले भी दिन का ऐसे ही रखा हुआ था, एक दिन का और, तो उन दोनों को मिक्स करके अब हम साथ में गर्म कर देंगे। इसको धीमी आंच में ही गर्म करना है, तेज़ आंच में नहीं गर्म करना है। अगर आप मेरी वीडियो के यहाँ तक पहुँच ही गए हैं तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लोगों में शेयर करिएगा। अब ये देखिए थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो गया है, ज़्यादा ब्राउन नहीं हुआ है, ये थोड़ा सा ही गोल्डन हुआ है। अब यहीं पे हम गैस को बंद करेंगे। अगर हमने ब्राउन होने पे बंद किया तो ये जल जाएगा। अब इसको अलग एक डिब्बे में निकाल लीजिए। ये घी बन चुका है, अब आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसको जो उसका बचा हुआ था इसको आप दाल चावल में खा सकते हैं।